नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल घरेलू उपाएं में आपका तेह दिल से स्वागत और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे मचली खाने के फाइदे के बारे में अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें लेकिन इस से पहले मैं आपको बता दूँ अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल घरेलू उपाएं तुरंट सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ये कम ही लोगों को पता है जब भी मचली खाने की बात होती है तो लोग कहते हैं कि जो मचली ज्यादा खाते हैं इसलिए उनके बाल लंबे काले और मोटे होते हैं साथ ही उनकी आँखों भी खुबसूरत होती हैं पर आपको ये जानकर हैरानी होगी कि मचली खाने से बार खुबसूरत बनते हैं बलकि इसके और भी कई हेल्थर बेनुफिट हैं जो शायद ही किसी दूसरे खाद्य में मिलते हों मचली में लोफेट होता है और बहुत अधिक मात्रा में प्रोटी ओमेगा रिंटीन फैटी एसिट पाए जाने के कारण भी मचली स्वास्थे के ल में जो लोग नियमत रूप से मचली का सेवन करते हैं उन्हें केंसर होने का खत्रा कम होता है मचली में आहार में मचली को इस्तमाल करना आपके लिए बहुत फाइदेमंद होगा 2. दिमाग तेज़ करने के लिए अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा तेज दिमाग वाला बने तो उसे आज से ही मच्छली खिलाना शुरू कर दीजिए मच्छली में मौझूद बोशक तत्व मस्तिश्क को तेज करने का काम करते हैं मचली में मौझूद फैटी एसिट दिमाग को पेज करता है और समरन शक्ती बढ़ाता है इसके साथ ही इसमें मौझूद प्रोटीन से मस्तिश्क की नई कोशिकाओं का निर्माण होता है 3. दिल की सुरक्षा के लिए होट पेशेंट्स के लिए मचली बहुत फाइदेमंद है इसमें पाय जाने वाला ओमेगारिंटीन फैटी एसिट दिल और उसकी मास पेशियों को मजबूत बनाता है मचली में लो फैट होता है जिससे कॉलेस्टरॉल की मातरा बढ़ने नहीं पाती है मचलीों में पाया जाने वाला ओमेगारिंटीन फैटी एसिट दिल की सुरक्षा में मदद करता है चार उच और रक्चाप को नियंतरित करने में अगर आपको उच रक्चाप की समस्या है तो आपको अभी दूसरे मांसाहार छोड़कर मचली घाना शुरू कर देना चाहिए मचली में लो फैट होता है जिसकी वजह से हाई बलाद प्रेशन की समस्या बढ़ने नहीं पाती है तवचा और बालों के लिए मचली में मिलने वाले ओमेगारिंटीन की वजह से इसका सेवन करने वालों की तवचा और बाल खूब सूरक बने रहते हैं इससे तवचा की नमी नहीं जाने पाती है और पाल भी चमकतार बने रहते हैं शे डिप्रेशन दूर करने में शूमेगारिंटीन के सेवन से अफसाद की स्थिती में भी फाइदा मिलता है गड़ भावस्था के दौरान महिलाएं अक्सर अफसाद से घिर जाती हैं ऐसे में डौक्टर उन्हें शूमेगारिंटीन की कैपसुल लेने की सलाह देते हैं लेकिन मचली का सेवन करते रहने से कैपसुल लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी 7. हेल्डी स्पर्म के लिए एक स्टाडी में कहा गया है कि जो पुरुष मचली के साथ अच्छा आहार जैसे फल और दूसरी हेल्डी चीजों का सेवन करते रहते हैं उनके स्पर्म हेल्डी होते हैं और सक्रिय भी उमीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी अगर आपको और ये वीडियो इंफॉर्मटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक और वाटस अप पर जैसी जगहों पर शेयर करना ना भूले और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटिट कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूले हम जल्द से जल्द जवाब देंगे और अगर आप इस चानल पर नए हैं या भी तक हमारा यूट्यूब चैनल घरेलू उपाए सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब कर ले क्योंकि रोजाना हम आपके लिए ऐसी जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्तार दोस्तों